हेलो एवरिवन वेलकम तो जिंगिंग लाइफ आज मैं आप सब के लिए लेकर आयू इंस्टेंट डोसा की रेसिपी यानि आपको जब भी डोसा खाना हो तो आप ये डोसा 10 मिनिट में बना के रेडी कर सकते हो ना चावल भीगोने है ना दाल भीगोनी है और जब भी मन हो ये डोसा हम बना के खा सकते हैं तो आईए चलिए मेरे किचन में आज हम बनाते हैं इंस इस्टेंट डोसा बनाने के लिए मैंने लिया है एक बाउल सूजी, यह मोटी वाली सूजी है, और वन फूर्थ बाउल लिया है मैंने आटा, रेगुलर आटा जो हम घर में यूज करते हैं, वह यूज किया है मैंने, सबसे पहले इस सूजी को हम मिक्षजार में डालेंगे, और आटा भी इसमें एड़ कर देंगे, ताकि यह दोनों अच्छे से मिक्स हो जाए और सूजी हमारी बारिक पिष जाए, यह देखिए मैंने बारिक इनको पीस लिया है, अब मैं इसको डालूँगी एक पहल में, आधा कब इसमें डालूँगी, दही, salt according to taste, और अब इसमें पानी मिलाते हुए, इसका एक अच्छे सा बैटर रैडी कर लूँगी, ध्यान रखना है हमें यह कि आटा है, तो लंस इसमें जल्दी पढ़ जाते हैं, तो इसमें आट पानी हमें फोड़ा ज्यादा ही मिक्स करना होगा, और इस तरह से अच्छा सा हमें बना के रैडी करना है, यह बैटर बन के रैडी हो गया है, तो अब मैं इसे प्लेट से धक्कन लगा कर पांच मिनट के लिए साइड में रख दूँगी और थोड़ी सी वेजिटेबल तब तक कट कर लूँगी, फाइप मिनट हो चुके हैं, तो मैंने थोड़े से टमाटे और अनियन और कैपसिका हमको कट कर लिया है, अब बैटर चेक कर लेते हैं, बैटर थोड़ा सा गाड़ा हो गया है, विकाज सूजी थी, तो पानी उसने सौक किया है, अब थोड़ा सा पानी इसमें डाल के बैटर को थोड़ा पतला कर लेंगे, और इस एक तवे को मैंने पहले से गयस पे गरम खुने के लिए रख दिया था तो थोड़े से पानी के चींटे डाल कर हम तवे को फिर से थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और कटोरी से बैटर को डाल कर दोसे को हम इस तरह से तवे पे फैला देंगे यह देखिए दोसा पकने को आ रहा है अब मैं इसमें डालूँगे थोड़े से अनियन थोड़े से टमाटर थोड़े से कैपसिकम यह वन स्पून में डालूँगे सेजवान सॉस वन स्पून डालूँगे इसमें टमाटो कैचप यह होम में टमाटो कैचप है मेरा और वन स्प इन सब को अच्छे से mix करते हुए मैं इस डूसे पर अच्छे से प्यला दूँगी आप चाहो तो इसमें cheese भी add कर सकते हो, पनीर भी add कर सकते हो onion नहीं खाते तो आप onion को skip कर सकते हो आप चाहो तो आलू का masala भी बना के इसमें add कर सकते हो कैसे भी आप कर सकते हो इसको अच्छे से इसको इसपे स्प्रैट कर दूँगी और अब मैं लूँगी एक थाली और इसे आधे मिनट के लिए इसपे धक्कन लगा दूँगी आधे मिनट बाद चेक कर लेते हैं तो यह देखे सारी वेजटेबल स्पेस में अच्छे से पक चुकी है तो यह डोसा हमारा बन के रैडी हो गया है तो अब हम इसे चटनी, सौस, सांबर आपको जिसके साथ सर्व करना है आप इसको सर्व कर सकते हैं आलो के मसाले के साथ खाना है आप आलो के मसाले के साथ खा सकते है बस ये डोसा हमारा 10 निट्स में बन करके रेडी हो जाएगा तो आप इसको कभी भी बना सकते हो घर पे तो लीजिए रेडी है इंस्टेंट डोसा अच्छी लगी आप सबको मेरी आज की इंस्टेंट डोसे की रेसिपी अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पासी के बैल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए और अपने घर में भी आप इसी तरह से दोसा बना के ट्राइ कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताईए कि आपको ये मेरा आज का वीडियो कैसा लगा मैं मिलती हूँ आप सबसे मेरे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाबाई